जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका। आज हम डिस्कस करेंगे इंडिया जीके के टॉप 500 क्वेश्चन जो हमने लूसेंट बुक और एनसीईआरटी को बेस मानकर सिलेक्ट किए हैं। दोस्तों सारे के सारे क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, वही क्वेश्चन हमने यहाँ पे लिए हैं जो बार-बार एग्जाम के अंदर पूछे जा रहे हैं। इस वीडियो से आपका काफी अच्छा रिवीजन हो जाएगा और खुद आप चेक भी कर सकते हो कि आपकी जीके कैसी है, रिवीजन कैसे अच्छा होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर जो सारे क्वेश्चन है ना वो मिक्स करके लिए हैं। मिक्स क्वेश्चन है, किसी एक फिक्स टॉपिक के क्वेश्चन नहीं है, ये मिक्स क्वेश्चन है। तो किसी भी एग्जाम से पहले ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बिहू किस राज्य में प्रसिद्ध है? तो यह है दोस्तों असम में। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? यह होता है दोस्तों मधुमेह में। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन सी आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? यह दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में। जलियांवाला बाग में गोलीबारी का आदेश किस जनरल ने दिया था? यह दिया दोस्तों माइकल ओ डायर ने। नेक्स्ट है, पटना का प्राचीन नाम क्या था? यह था पाटलिपुत्र। दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया था? यह बनवाया था मुगल शासक शाहजहां ने। नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? यह है दोस्तों पटियाला में। कार्डमम पहाड़ी या इलायची की पहाड़ी कहाँ स्थित है? यह केरल में। किस देश के साथ न्यूमोर द्वीप के कारण भारत का विवाद है? न्यूमोर द्वीप के कारण, यह दोस्तों बांग्लादेश के कारण। कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच है? यह कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच। किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? यह मुंबई। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? यह कोसी नदी। किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है? यह दोस्तों गुजरात की। किस स्थान पर 1911 ईस्वी में विश्व की प्रथम हवाई डाक सेवा प्रारंभ की गई थी? यह इलाहाबाद और नैनी के बीच की गई थी दोस्तों। नेक्स्ट है, कोंकण रेल मार्ग किस पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरता है? यह गुजरता है पश्चिमी घाट से होकर। कोया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? यह है दोस्तों आंध्र प्रदेश से। कोलकाता और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? यह भोरघाट जोड़ता है दोस्तों। कौन सा बंदरगाह भारतीय समुद्रिक व्यापार का पूर्वी द्वार कहा जाता है? पूर्वी द्वार तो यह दोस्तों कोलकाता हल्दिया। कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? यह दामोदर नदी। नेक्स्ट है, कौन सी नदी भ्रस द्रोणी से होकर बहती है? भ्रस द्रोणी मतलब रिफ्ट वैली से होकर बहती है। यह दोस्तों नर्मदा नदी। कौन सी पर्वतमाला सह्याद्री के नाम से जानी जाती है? यह पश्चिमी घाट। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा जिला कौन सा है दोस्तों भारत का? यह कच्छ, जो गुजरात के अंदर पड़ता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? काफी जी क्वेश्चन है यह दोस्तों सातवां स्थान। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के तीन बड़े राज्यों का क्रम क्या है? यह राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। याद रखिए दोस्तों क्वेश्चन का, काफी बार पूछा गया है ये।
खरीफ की फसल कौन सी है? इनको याद रखिए दोस्तों, जवार, बाजरा, मक्का, चावल और तिल आदि। इनमें से एक दिया जाता है ऑप्शन और आपसे पूछा जाता है खरीफ की फसल कौन सी है। खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? यह सांभर जो कि राजस्थान के अंदर है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? यह दोस्तों मेघना नदी के नाम से जानी जाती है बांग्लादेश में। गंगा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? यह गंगोत्री उत्तराखंड में। गुजरात व महाराष्ट्र का नया गुजरात व महाराष्ट्र नए राज्य कब बने? ये बने 1 मई 1960 में। गोवा राज्य का गठन कब हुआ? यह हुआ दोस्तों 30 मई उन्नीस सौ सतासी को। चकमा व हलमात, याद रखना चकमा व हलमात किस राज्य की जनजातियां हैं? यह त्रिपुरा की। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन कब हुआ? 1 नवंबर 2000 में। जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? उसे कहते हैं दोस्तों अक्साई चीन। जायद की फसल कौन सी है? यह खरबूजा, खीरा, ककड़ी आदि। जावर की खान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? यह है दोस्तों जस्ता यानी जिंक के लिए। जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? यह जम्मू कश्मीर में। झारखंड राज्य का निर्माण कब हुआ? यह हुआ दोस्तों 15 नवंबर 2000 में। टिहरी बांध किन नदियों के संगम पर बना है? यह भागीरथी और भिलंगाना नदी। टोडा जनजाति कहाँ पाई जाती है? ये दोस्तों नीलगिरी पहाड़ियों में पाई जाती है। डुरंड रेखा जो भारत और अफगानिस्तान के बीच है, इसका निर्धारण कब हुआ? यह हुआ दोस्तों अठारह सौ छियानवे में। डेल्टा न बनाने वाली भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यह नर्मदा नदी। डोल्फिन नोज नामक चट्टान के पीछे कौन सा बंदरगाह है? डोल्फिन नोज, इसके पीछे है दोस्तों विशाखापट्टनम जो कि आंध्र प्रदेश में है। तेलंगाना राज्य कब बना? ये सबसे रिसेंट राज्य है दोस्तों जो बना है 2 जून 2014 में। दक्कन का पठार, यहाँ पे दोस्तों पठार आएगा, किन राज्यों में स्थित है? यह महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में। गंगा नदी की सबसे प्रमुख सहायक नदी कौन सी है? यह यमुना। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? यह दोस्तों अन्नाईमुड़ी। दक्षिण गंगा किसे कहा जाता है? यह गोदावरी को कहते हैं दोस्तों। दक्षिण भारत के पठारी प्रदेशों को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? यह दोस्तों नर्मदा नदी। दलदली एवं ज्वार भाटा वाले क्षेत्र में पाए जाने वाले वनों को क्या कहा जाता है? इनको बोलते हैं दोस्तों मैंग्रोव वन। नेक्स्ट है, दुनिया में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित युद्ध स्थल कौन सा है? यह है सियाचिन ग्लेशियर। देश का पहला लौह इस्पात कारखाना कब और कहां खोला गया? यह खोला गया था 1875 में कुल्टी नामक की जगह जो कि पश्चिम बंगाल के अंदर है। नागालैंड राज्य का गठन कब हुआ? यह हुआ 1 दिसंबर उन्नीस को।
नेक्स्ट है, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? यह दोस्तों सिक्किम में। नासिक और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? यह दोस्तों थालघाट दर्रा। निजी क्षेत्र में स्टील का कौन सा कारखाना सबसे पुराना है? यह टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी, जिसको हम टिस्को भी बोलते हैं। नीलगिरी की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? तो आएगा दोस्तों तमिलनाडु। पनियान व इरुल, ध्यान से देखना दोस्तों, पनियान व इरुल जनजाति किस राज्य में निवास करती हैं? ये करती हैं दोस्तों तमिलनाडु में। नेक्स्ट है, पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? ये सोनपुर बिहार में। पांच नदियों की भूमि किसे कहा जाता है? तो ये पंजाब। डोडिया जनजाति किस राज्य से संबंधित है? यहाँ पे राज्य है दोस्तों, केंद्र शासित प्रदेश आएगा, यह है दादरा एवं नगर हवेली। चीन की सीमा रेखा को स्पर्श करने वाले भारतीय पूर्वी राज्य कौन कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? तो ये दो हैं दोस्तों, समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस। भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा कब, इसका निर्धारण कब किया गया? ये किया गया था दोस्तों 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट है, एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है, उन, उनका नाम क्या है? वह अमर्त्य सेन। 1856 में विधवा पुनर्वि-, पुनर्विवाह कानून किसके प्रयासों से बनाया गया था? यह बनाया गया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों द्वारा। लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में कहां आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा की थी? ये की थी दोस्तों इलाहाबाद में। इलाहाबाद में दरबार था अठारह सौ अट्ठावन में, तो यहाँ पे घोषणा हुई थी कि भारत में क्राउन का शासन होगा। लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासक ने की? ये की थी हैदराबाद के निजाम ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ये की थी जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? ये थे बटुकेश्वर दत्त। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? ये की थी 1940 में। कॉमनवील पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? काफी बार क्वेश्चन पूछा दोस्तों, कॉमनवील पत्रिका ये किया था एनी बेसेंट ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष भी यही थी दोस्तों, एनी बेसेंट। किस योजना के परिणाम स्वरूप भारत का विभाजन हुआ? यह हुआ था माउंटबेटन योजना के फलस्वरूप। जनरल डायर की हत्या किसने की थी? ये की थी दोस्तों उधम सिंह ने। बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया था? ये 1905 में गवर्नर कर्जन के द्वारा किया गया था। भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? यह है दोस्तों 25। प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन था? ये थे जीवी मावलंकर जी। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? यह भी क्वेश्चन काफी बार पूछा गया दोस्तों, सच्चिदानंद सिन्हा जी को। कुचिपुड़ी नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित है? कुचिपुड़ी तो यह दोस्तों आंध्र प्रदेश से।
मोहिनीअट्टम ये किस राज्य से संबंधित है? यह दोस्तों केरल से। भारतनाट्यम यह है तमिलनाडु से। कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? यह है दोस्तों केरल। केसर का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? केसर का तो यह होता है जम्मू कश्मीर में। भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? यह किया गया था दामोदर नदी पे। इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ये थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। गांधी जी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? ये मानते थे गोपाल कृष्ण गोखले को। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? यह है दोस्तों गोंड। गुरुमुखी लिपि किस सिख गुरु के द्वारा शुरू की गई थी? ये की गई थी गुरु अंगद के द्वारा। प्रसिद्ध पुस्तक गुलामगिरी के लेखक कौन है? ज्योतिबा फुले। किस योजना के फलस्वरूप भारत का विभाजन हुआ? यह क्वेश्चन रिपीट हो गया दोस्तों, माउंटबेटन योजना के फलस्वरूप। राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखने की जिम्मेदारी संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस अंग को दी है? ये दी है सुरक्षा परिषद को। ये सुरक्षा परिषद दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का ही अंग है। नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय नागरिक कौन थे? ये थे रविंद्रनाथ टैगोर, जिनको 1913 में नोबेल पुरस्कार मिला था साहित्य के क्षेत्र में। मिड डे मील योजना किस वर्ष शुरू हुई? मिड डे मील ये हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। बांग्लादेश का राष्ट्रगान कौन सा है और इसे किसने लिखा है? यह आमार सोनार बांग्ला, जो कि रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? ये थे बहलोल लोधी। किस संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं? ये कहते हैं दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन को। गोताखोर पानी के अंदर सांस लेने के लिए कौन कौन सी गैसों का मिश्रण ले जाते हैं? ये लेके जाते हैं ऑक्सीजन प्लस हीलियम का मिश्रण। होम्योपैथी का संस्थापक कौन था? ये थे हनीमैन। तो दोस्तों तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस उपयोग की जाती है? वह है एथिलीन। भारतीय कैलेंडर का पहला माह कौन सा होता है? वह चैत्र। पंडित हरिप्रसाद चौरसिया कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? बांसुरी। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो वह 25 वर्ष। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? ये करवाया था अशोक ने। यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यह है कर्नाटक का। मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच सीमा बनाती है? ये भारत और चीन के बीच। प्याज में खाद्य भाग जो हम खाते हैं वो कौन सा होता है? वह तना। ध्वनि तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? ये होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। मधुबनी किस राज्य की लोक चित्रकला शैली है? यह है दोस्तों बिहार की। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? यह नेपाल में।
किस नदी को दक्षिण गंगा भी कहा जाता है? ये कहते हैं गोदावरी को। निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? ये थे नीलम संजीवा रेड्डी जी। संसार में सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा कौन सी नदियां बनाती हैं? ये गंगा और ब्रह्मपुत्र बनाती हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह वाला कौन सा नगर था? ये था दोस्तों लोथल। उसके बाद किसे सितार और तबले का जनक माना जाता है? यह है दोस्तों अमीर खुसरो। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? ये बोध गया में हुई थी दोस्तों। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी दयानंद जी ने। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? यह गुरमुखी। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? ये कन्याकुमारी। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? यह दोस्तों सिक्किम में। 1912 में अल हिलाल समाचार, अल हिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया था? मौलाना अबुल कलाम आजाद ने। महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में रहते थे? ये कनिष्क के दरबार में रहते थे। भारत में मेट्रो पुरुष किसे कहते हैं? यह है दोस्तों श्रीधरन। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ये थे विलियम बेंटिंक। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? चाइना में। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों की सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? ये होते हैं राष्ट्रपति। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? ये विटामिन ए की कमी से होता है। पोंगल, पोंगल किस राज्य का त्योहार है? यह है तमिलनाडु का। गिद्दा और भांगड़ा किस राज्य में लोक नृत्य है? पंजाब में। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? जॉन लोगी बेयर्ड ने। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? गलफड़ों की सहायता से। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? काफी आसान है, भगत सिंह जी ने। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहां हुआ? 1919 में अमृतसर में। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? यह फॉरवर्ड ब्लॉक। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय जी को। सैंडर्स की हत्या किसने की थी? ये भगत सिंह जी ने की थी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? सबसे पहले ये मंगल पांडे जी ने दिया था। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? संतोष यादव। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? राजा राम मोहन राय। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर।
वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? ये भी दिया था दोस्तों दयानंद सरस्वती जी ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद ने। वास्को डी गामा भारत कब आया? चौदह सौ अट्ठानवे में। और ये कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का। हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर में। सिख धर्म की स्थापना किस गुरु को माना जाता है? संस्थापक किस गुरु को माना जाता है? यह है गुरु नानक देव। सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? बैसाखी। लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? लाल बहादुर शास्त्री ने। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? स्थायी अध्यक्ष था दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? आठ मई को। सूर्योदय का देश कौन से देश को कहा जाता है? जापान। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आठ मार्च। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। ओणम का त्योहार कहाँ मनाया जाता है? ये मनाया जाता है दोस्तों केरल में। नेक्स्ट है, दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? ये उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। राष्ट्रीय पक्षी है दोस्तों मोर, और राष्ट्रीय जलीय जीव है गंगा डॉल्फिन। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम, और फूल है दोस्तों कमल। वहीं राष्ट्रीय पेड़ है दोस्तों बरगद। भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम, और इसे बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की? हेनरी बेकरेल ने। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? हृदय से। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? यह दोस्तों पीयूष ग्रंथि। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होता है? यह होता है दोस्तों हीरा, डायमंड। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? रोंटजन ने। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? तांबा। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? ब्लैक यानी कि काला। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? ये किया था गैलीलियो ने। नेक्स्ट है, दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? यह राजघाट। भारत में पहली रेल कहां से कहां तक चली? मुंबई से थाने तक। भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई? मेट्रो ये की थी कोलकाता में।
भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ? अठारह सौ तिरपन में। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? राकेश शर्मा, जो उन्नीस सौ चौरासी में गए थे। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? ये थी सुचेता कृपलानी। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? ये थे पंडित भगवत दयाल शर्मा। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? 24 अक्टूबर 1945 में। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? ट्रिगवेली। संयुक्त राष्ट्र संघ में इस समय कितने देश सदस्य हैं? यह दोस्तों एक सौ तिरानवे। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य होते हैं? दोस्तों पंद्रह सदस्य होते हैं, जिनमें से स्थायी सदस्य होते हैं पांच। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय दोस्तों न्यूयॉर्क में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? यह दोस्तों हेग, जो कि नीदरलैंड में है। संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है दोस्तों? यह है एंटोनियो गुटेरस। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? ये दोस्तों दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवां सदस्य देश कौन सा बना था? ये बना दोस्तों दक्षिणी सूडान। किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? यह विटामिन के। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस मनाया जाता है दोस्तों चौदह सितंबर। हमारा क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया था? तो यह है दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? यह है अभिनव बिंद्रा। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? चार वर्ष बाद। 2016 में ओलंपिक खेल कहाँ खेले गए थे? रियो डी जेनेरियो में। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को। किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? ये लगती है दोस्तों चाइना की। बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? इसका मतलब है दोस्तों जो बैरोमीटर की रीडिंग होती है, अगर उसके अंदर तेजी से गिरावट आ जाए तो वो तूफान का सूचक होती है। भारतीय मरुस्थल का नाम क्या है? थार मरुस्थल। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है? यह है दोस्तों असम में। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? शिप्रा नदी के किनारे। कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? चांदी। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? ये मीथेन पाया जाता है दोस्तों। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, ये किसने कहा था? ये कहा था लोकमान्य तिलक ने। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे क्विक रिवीजन कर रहे हैं, इसके लिए आपका सिलेबस कंप्लीट होना जरूरी है। बहुत ही कम समय में हम बहुत ज्यादा क्वेश्चन करेंगे। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए होता है? छह वर्ष के लिए। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? यह है दोस्तों देवनागरी। मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? ये बनता है रेटिना पर।
सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा का संचरण किस विधि के द्वारा होता है? यह होता है विकिरणन द्वारा। डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया था? वाटसन और क्रिक ने। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? ये मापते हैं डेसिबल में। नेक्स्ट है, मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? इसे कहते हैं एपीकल्चर। किसी वेबसाइट के फ्रंट पेज को क्या कहा जाता है? इसको बोलते हैं होम पेज। गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग होता है? यह उत्तल दर्पण। सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? 332 मीटर पर सेकंड। वह एकमात्र ग्रह कौन सा है जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम की दिशा में घूमता है? पूर्व से पश्चिम, यह दोस्तों शुक्र। सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी होती है? हाइड्रोजन। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह। सौर मंडल की आयु कितनी है? यह 4.6 अरब वर्ष। कौन सा धूमकेतु तारा छिहत्तर वर्षों के बाद दिखाई देता है? यह हेली धूमकेतु तारा। पृथ्वी और सूर्य के बीच दूरी कितनी है? 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? 8 मिनट 16 सेकंड। भारत में पहला परमाणु परीक्षण कब और कहां किया गया था? यह था चौदह मई, चौदह मई उन्नीस सौ चौहत्तर में पोखरण में किया गया था, जो कि राजस्थान के अंदर पड़ता है। कंप्यूटर के जिस भाग को हम स्पर्श कर सकते हैं वह क्या कहलाता है? उसको बोलते हैं हार्डवेयर। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस यानी कि नोबल गैस कौन सी है? रेडोन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मोनेजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? ये पाया जाता है थोरियम। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? ये होती है थायराइड ग्रंथि। संसार का विशालतम स्तनधारी जीव कौन सा है? ये व्हेल मछली। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? ये की थी लैंडस्टीनर ने। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है? यह बॉक्साइट। पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? स्पुतनिक 1। किस उपकरण द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? यह डायनेमो। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति क्या कहलाती है? अस्थायी मेमोरी, इसको बोलते हैं RAM, random access memory. Richter पैमाने द्वारा क्या मापा जाता है? तो भूकंप की तीव्रता मापते हैं। भूपटल में सबसे अधिक कौन सी धातु है? यह एल्यूमिनियम। किस ग्रह को सांझ का तारा कहते हैं? इसको बोलते हैं शुक्र को। वायुमंडल की सबसे निचली सतह को क्या कहते हैं? क्षोभ मंडल। पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगता है? ये लगता है 4 मिनट। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है? जिप्सम से। हरे पौधों द्वारा भोजन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण। दूध से क्रीम किस प्रक्रिया द्वारा बनाई जाती है? अपकेंद्रीय बल या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसको बोलते हैं।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई में है। सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खान को। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। काली मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त होती है? तो दोस्तों कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। गैस सिलेंडर में गैस लीकेज का पता लगाने के लिए उसमें किस गंधयुक्त पदार्थ को मिलाया जाता है? यानी जो हमें स्मेल आती है वो किस पदार्थ की वजह से आती है? इथाइल मरकैप्टन। वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? नाइट्रोजन का। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में है? उड़ीसा में। किस देश से अलग होकर वर्ष 1971 में बांग्लादेश का निर्माण हुआ था? तो ये हुआ था पाकिस्तान से अलग होकर। नेक्स्ट है, कंप्यूटर भाषा में डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या है? World wide web. एक किलो बाइट में कितनी बाइट होती हैं? 1024 बाइट। हमारी आकाशगंगा नाम क्या है? दुग्ध मेखला या मिल्की वे। हिंदी भाषा का पहला समाचार समाचार पत्र कौन सा था? उदंत मार्तंड। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। उदंत मार्तंड। तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? अवधी में। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई थी? एथेंस में अठारह सौ छियानवे में। भारत ने किस खेल में ओलंपिक ओलंपिक में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? यह हॉकी। भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहां और कब जीता था? 1980 में मॉस्को ओलंपिक में। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्ष बाद होता है? चार वर्ष बाद। ये रिपीट हो गया क्वेश्चन दोस्तों। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह लुसान, जो कि स्विट्जरलैंड के अंदर है। सन 2012 में ओलंपिक कहाँ खेले गए थे? लंदन में। ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं? पांच। एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन सा है? माइकल फिलिप्स। ये यूएसए से बिलोंग करते हैं दोस्तों। सन 2020 में ओलंपिक कहाँ हुए थे? ये हुए थे टोक्यो में, जो कि जापान की राजधानी है। सन 2012 के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से। भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? सन 1900 में। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की थी? श्यामलाल गुप्त पार्षद। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? कैल्शियम की कमी के कारण। मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? गुर्दे यानी कि किडनी द्वारा। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? अमर्त्य सेन जी को। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस वाद्य यंत्र के क्षेत्र में विख्यात हैं? ये दोस्तों शहनाई बजाते हैं। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? सी राजगोपालाचारी। भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया था? भिलाई इस्पात संयंत्र तो रूस के सहयोग से किया गया था दोस्तों। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? हिमाद्री।
विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? जुनको तबाई। ये जापान से बिलोंग करती हैं दोस्तों। पीलिया किस अंग का रोग है? ये लीवर को इफेक्ट करता है। द्रव सभी दिशाओं में समान गति पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो दोस्तों ये पास्कल के नियम से संबंधित है। क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? मैग्नीशियम। एलपीजी गैस में क्या होता है? इसमें होता है दोस्तों ब्यूटेन। नेक्स्ट है, किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था? ये थे जेम्स प्रिंसेप। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया? उपगुप्त। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? ये थे अशोक। अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? गुरु रामदास ने। गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? लाला हरदयाल। सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की थी? ये की थी गुरु अंगद ने। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी? मोहम्मद बिन तुगलक ने। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब आरंभ हुई? उन्नीस सौ इक्यावन में। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? नालंदा। कौन सा रक्त समूह सर्वदाता होता है, यानी कि सबको ब्लड वो डोनेट कर सकता है? ओ ग्रुप। मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ छह। सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? Vitamin D. मादा एनाफिलीज मच्छर मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? मलेरिया। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? ग्राहम बेल ने। प्रकाश की गति कितनी होती है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, यह सबसे पहले किसने बताया? कोपरनिकस ने। प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? इससे दोस्तों खगोलीय दूरी हम मापते हैं। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? अमृतसर में। चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है, कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? ये दिल्ली में है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? ये मुंबई में है। इंडिया गेट कहाँ स्थित है? ये नई दिल्ली में है। गेटवे ऑफ इंडिया और इंडिया गेट दोनों में फर्क है दोस्तों। गेटवे ऑफ इंडिया ये मुंबई में है और इंडिया गेट नई दिल्ली में है। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? ये सिंगापुर में की गई थी। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? ये पाँच सितंबर को मनाया जाता है। खेल दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त। डेट याद रखना दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है। किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून। जय हिंद का नारा किसने दिया था? ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। दिल्ली चलो का नारा भी इन्होंने ही दिया था। वेदों की ओर लौटो, ये नारा किसने दिया था? ये दयानंद सरस्वती ने दिया था। इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था।
भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये समुद्रगुप्त को बोलते हैं, जो गुप्त वंश के शासक थे। सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का रहा? ये राजा राम मोहन जी का सबसे ज्यादा प्रयास था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने। महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक है महात्मा गांधी जी। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? भारत रत्न। फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? दादा साहब फाल्के पुरस्कार। भारत का सर्वोच्च वीरता पदक कौन सा है? यह परमवीर चक्र। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? ये कालिदास जी को बोलते हैं। कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? Charles Babbage. अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? ये थे यूरी गागरिन, जो कि रूस से थे। चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? Neil Armstrong. अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन है? राकेश शर्मा। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है और इसे कब लॉन्च किया गया था? आर्यभट्ट, इसे 1975 में लॉन्च किया गया था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो, इसका गठन कब किया गया? उन्नीस सौ उनहत्तर। इसका हेड ऑफिस कहाँ पे है? बेंगलोर में। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 8 मार्च को। घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? ये आयोडीन की कमी से होता है। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? ये ग्रंथि है अग्नाशय, जिसको पेनक्रियाज भी बोलते हैं। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध, ये महानदी पर स्थित है। संविधान की 8वीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है? 22 भारतीय भाषाओं को। चीन की मुद्रा कौन सी है? युआन। रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है? Henry Dunant. हीमोग्लोबिन की कमी से शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? एनीमिया। भारत कोकिला कौन कहलाती हैं? ये सरोजनी नायडू को बोला जाता है भारत कोकिला। कुतुब मीनार किसने बनवाई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? मदन मोहन मालवीय जी। अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? चाणक्य। विवेकानंद स्मारक कहाँ पे स्थित है? काफी इंपॉर्टेंट है, यह है कन्याकुमारी में। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दक्षेस क्या है दोस्तों? ये सार्क को ही बोलते हैं, सार्क। दक्षेस मतलब दक्षिण, सॉरी ये थोड़ा ज्यादा गहरा हो गया, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, ठीक है। सार्क इसको इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में दक्षेस इसको बोला जाता है। तो इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? काठमांडू में।
नेक्स्ट है, दक्षेस में कितने सदस्य देश हैं? तो आठ सदस्य देश हैं। भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। विश्व में अभ्रक या माइका जिसको बोलते हैं, इसका सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? भारत में। ग्रांड ट्रंक रोड जिसको जीटी रोड भी बोलते हैं, ये किसके द्वारा बनाया गया था? शेरशाह सूरी के द्वारा। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? बेरी बेरी। बेरी बेरी में दोस्तों शरीर ज्यादा जल्दी थक जाता है, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं, ऐंठन आ जाती है मांसपेशियों के अंदर। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। स्कर्वी में दोस्तों ज्यादातर ये मसूड़ों का रोग होता है, मसूड़ों से खून आने लग जाता है। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? Vitamin C. विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेटस। ये हड्डियों से संबंधित रोग है दोस्तों। हमारे पैर की हड्डियां थोड़ा मतलब टेढ़ी हो जाती हैं इसके अंदर, टांगों की हड्डियां रिकेटस में। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? बांझपन। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड। काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। ये वसा है दोस्तों, वसा। वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? विटामिन के, ई, डी, ए। आपको इसको, इसको कीड़ा की मतलब ट्रिक से याद कर सकते हो, के, ई, डी, ए। और जो बच गए विटामिन बी और सी, ये हमारे पानी में घुलनशील हैं। किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता? विटामिन के की कमी से खून का थक्का नहीं जमता। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? NaCl। हंसने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड, जिसको N2O भी हम बोलते हैं। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate. पीतल किन दो धातुओं से मिलकर बनता है? तांबा और जिंक से। नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का दान किया जाता है? तो ये कॉर्निया, जो हमारा कॉर्निया होता है उसी को डोनेट किया जाता है, पूरी आंख डोनेट नहीं की जाती दोस्तों। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट होता है। कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? ये आप आंसर देना कमेंट के अंदर। कैल्सीफेरल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? कैल्सीफेरल, ये है दोस्तों विटामिन डी का। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? ये अस्थि मज्जा में होता है, जिसको बोन मैरो हम बोलते हैं। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस फरवरी। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर। थोड़ा नाम बड़ा है लेकिन दो तीन बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा, स्फिग्मोमैनोमीटर। कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी को क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं रोम, रीड ओनली मेमोरी। किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में बंट गई थी? नरम दल और गरम दल जिसको बोलते हैं, ये उन्नीस सौ सात के सूरत अधिवेशन में बंट गई थी। तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? ये राजराजा प्रथम चोल ने बनवाया था, तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर। काफी इंपॉर्टेंट है ये भी क्वेश्चन। मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? ये अमरकोट के दुर्ग में हुआ था। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ये लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जी वी मावलंकर जी, गणेश वासुदेव मावलंकर जी प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त था? ये अनुच्छेद 370 के तहत इसको विशेष दर्जा प्राप्त था, लेकिन 2019 में इसको वहां से खत्म कर दिया। कोई विधेयक धन, धन विधेयक है या नहीं, ये कौन डिसाइड करता है? ये लोकसभा अध्यक्ष डिसाइड करेगा कि ये मनी बिल है कि नहीं। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप। हैदराबाद किस नदी पर बसा है? मूसी नदी पर। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? मैक्सिको। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? वेटिकन सिटी। साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज से जिस नेता की मृत्यु हुई थी वो कौन थे? लाला लाजपत राय जी। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? यह सिद्धार्थ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? यह हमें ऋग्वेद में मिलता है। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? तो सबसे ज्यादा जो पाचन क्रिया है वो छोटी आंत में हमारी संपन्न होती है। आनुवांशिकता के सिद्धांत को का प्रतिपादन किसने किया था? ये मेंडल ने किया था। नेक्स्ट है, मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया था? वो थी तांबा। बॉलपेन किस सिद्धांत पर काम करता है? ये पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पर काम करता है, जिसको हम सरफेस टेंशन बोलते हैं। रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? तो शहतूत की पत्तियों पर रेशम के कीड़े पाले जाते हैं। राजस्थान में खेतड़ी जो है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? ये तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है। पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? ये शुक्र है। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर को स्वेज नहर जोड़ती है। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? ये प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। भारत के संघीय क्षेत्र दादर और नगर हवेली, इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है सिलवासा। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। यह भी काफी इंपॉर्टेंट है, 22 अप्रैल। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? ये दोस्तों उत्तराखंड में स्थित है। वर्ष 2011 में नवनिर्मित राज्य दक्षिणी सूडान, दक्षिण सूडान तो 2011 में बना था। इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है जूबा। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं, होते थे, मतलब अभी योजना आयोग नहीं है, आज, आज के टाइम में नीति आयोग है। तो उस टाइम भी योजना योजना आयोग जब होता था, प्लानिंग कमीशन, इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते थे। आईने अकबरी का लेखक कौन था? ये थे अबुल फजल। देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? देशबंधु के नाम से जाने जाते हैं चितरंजन दास। अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? 24 तीलियां। काफी इजी क्वेश्चन है। भारत में सबसे पहली फिल्म कौन सी बनी थी? ये थी राजा हरिश्चंद्र। सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है मानव शरीर की? वो होती है स्टेपीज। और सबसे बड़ी फीमर। टोटल मांसपेशियां कितनी होती हैं? छह सौ उनतालीस। लाल रक्त कणिकाओं यानी कि आरबीसी, इनका जीवन काल कितने दिनों का होता है? 120 दिन का। जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जिंक की परत चढ़ाई जाती है, उस क्रिया को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं गैल्वेनाइजेशन। गैल्वेनाइजेशन।
मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? वो है यकृत, लीवर। भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया था? वे डिगबोई, असम में स्थापित किया गया था। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? कुतुब कुली शाह ने। कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहां पारित किया गया? ये उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पारित किया गया था। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? यह दूध से। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? इसका नाम है फेरी क्वीन। भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई थी? ये जब चीनी आक्रमण हुआ था, चीन के साथ युद्ध था, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में ये प्रथम घोषणा हुई थी आपातकाल की। भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? यह आंध्र प्रदेश। भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? ये मोहम्मद बिन कासिम था, जिसने 712 ईस्वी में आक्रमण किया था। सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था वो कौन था? ये था मेगास्थनीज। इसने एक बुक लिखी है जिसका नाम है इंडिका। श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? यह शिलोन। विटामिन की खोज किसने की थी? यह फंक ने की थी। कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? ये होती है कॉपर और टीन की। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन में उसको सम्मेलन को कब संबोधित किया था? ये अठारह सौ तिरानवे में किया था। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? 21 जून, यानी हमारे यहाँ 21 जून सबसे बड़ा दिन होता है क्योंकि हम उत्तरी गोलार्ध में आते हैं। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पे दिया था? सारनाथ में। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 को। साइमन कमीशन कब भारत आया? 1928 में। सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र देने के बाद किस भारत किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया? ये राजेंद्र प्रसाद जी को चुना गया था। विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार किसने स्थापित की थी? राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने। वर्ष 1940 में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा था? इनका नाम था खली कुजम्मा। खली कुजम्मा। वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना कहाँ पे हुई? दिल्ली में। नेक्स्ट है, वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष किसे चुना गया? ये चुना गया था महात्मा गांधी जी को। लॉर्ड कर्जन ने सन 1905 में बंगाल विभाजन कर दिया। विभाजन किस वर्ष रद्द किया गया? ये 1912 में रद्द कर दिया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सन 1905 ईस्वी के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। 1905 में कौन अध्यक्ष थे? गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि बनारस में हुआ था।
लाल कुर्ती दल क्यों संगठित किया गया था? अंग्रेजों को निकालने के लिए लाल कुर्ती दल। मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस कब मनाया? ये 23 मार्च 1943 को मनाया था। मुस्लिम लीग की स्थापना सन 1906 में कहाँ पे की गई थी? ढाका के अंदर, जो आज के टाइम में बांग्लादेश की राजधानी है। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? ये आगा खान थे। माउंटबेटन योजना किसका आधार बनी? ये देश के विभाजन का आधार बनी। भारतीयों को वर्ष उन्नीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना किस नाम से जानी गई? इसको जाना गया माउंटबेटन योजना। भारतीय इतिहास में तिथि 6 अप्रैल 1930 किस लिए जानी जाती है? महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च शुरू करने के लिए 6 अप्रैल 1930 जानी जाती है। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? ये सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम, इसका प्रथम विभाजन कब हुआ था? 1907 में सूरत में। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश किसने किया? किसने स्टार्ट किया था गणपति पर्व? ये बाल गंगाधर तिलक जी ने किया था। महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन कौन सा था? यह था असहयोग आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने। कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ये थी एनी बेसेंट। पूना पैक्ट किससे संबंधित था? ये दलित वर्ग से संबंधित था। पूना पैक्ट पर किसने हस्ताक्षर किए थे? ये महात्मा गांधी जी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? ये थे एंड्रयू फ्रेजर। ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? ये दादा भाई नौरोजी थे। भारत छोड़ो आंदोलन सन 1942 में शुरू हुआ। भारत में साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों हुआ था? क्योंकि इसके अंदर भारतीय सदस्यों को नहीं लिया गया था, एक भी सदस्य भारतीय नहीं था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक लिखी गई है। ये किसने लिखी है? इंडियन स्ट्रगल, ये सुभाष चंद्र बोस जी द्वारा लिखी गई है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? मुंबई में। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना और शौकत अली। द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक किसने लिखी? ये रिपीट हो गया है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? पामीर या तिब्बत का पठार। योजना आयोग के अध्यक्ष कौन होते थे? प्रधानमंत्री। वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? ये होती है हाइड्रोजन। इंग्लिश चैनल पार करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ये थे मिहिर सेन। वन हॉर्स पावर कितने वाट के इक्वल होती है? 740 वोट। पानी की बूंद के गोल होने का क्या कारण होता है? ये सरफेस टेंशन के कारण यानी कि पृष्ठ तनाव के कारण गोल होती है। मानव निर्मित रेशा प्रथम रेशा कौन सा है? नायलॉन। स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता और बोलने वाले के बीच दूरी कितनी होनी चाहिए? 17 मीटर। किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? निर्वात में यानी कि वैक्यूम में। किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? ये होता है बैंगनी, बैंगनी यानी कि वॉयलेट। विबग्योर आपने सुना होगा, विब जी वाई ओ आर, ये इस जो सबसे ऊपर जो रंग होता है इसका प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है।
वाहनों की हेडलाइट में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? हेडलाइट में दोस्तों हमेशा अवतल दर्पण का ही यूज होता है। आकाश में तारे टिमटिमाते हैं, क्यों? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। प्राथमिक रंग कौन से हैं? प्राइमरी कलर लाल, हरा और नीला, इनसे मिला के ही बाकी सारे कलर बने हैं। वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? हीलियम। टांका धातु या सोल्डर, इस ये किस धातु का मिश्रण होता है? ये टीन व सीसा का मिश्रण होता है। ग्लूकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? ये आंख से संबंधित है। विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम बताइए। वेलेंटीना टेरेस्कोवा। सिनेबार किस धातु का अयस्क है? ये पारा या मरकरी का अयस्क है। कौन सा यंत्र दूध में पानी की मात्रा मापने के लिए यूज किया जाता है? इसको बोलते हैं लैक्टोमीटर। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? ये नाभिकीय संलयन पर आधारित है। पेलाग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? ये विटामिन बी थ्री की कमी से होता है पेलाग्रा। मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो जो फिश ऑयल होता है उसमें विटामिन डी काफी अधिक मात्रा में होता है। पानी का घनत्व अधिकतम किस तापमान पर होता है? डेंसिटी किस तापमान पर सबसे अधिक होती है? चार डिग्री सेल्सियस पर। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस। भारत के किस राज्य में चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? यह होता है पश्चिम बंगाल में। भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ पे है? पुष्कर के अंदर है, जो राजस्थान में पड़ता है। पागल कुत्ते से काटने से कौन सा रोग हो जाता है? रेबीज या फिर हाइड्रोफोबिया, जिसमें इंसान को पानी से डर लगने लगता है। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? ये उपराष्ट्रपति होते हैं। दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? ये मैडम मैरी क्यूरी थी। सार्क या दक्षेस का मुख्यालय ये हमने डिस्कस किया था, काठमांडू में है। प्रथम प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन थे? परमवीर चक्र ये थे मेजर सोमनाथ शर्मा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय महिला अध्यक्ष थी सरोजनी नायडू, वैसे एनी बेसेंट थी। सन उन्नीस सौ तिरासी की विश्व कप विजेता भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे? ये कपिल देव थे। इन्होंने वेस्ट इंडीज को हराया था। राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत करता है? टोटल बारह सदस्य मनोनीत करता है। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ एक में। बांग्लादेश की मुद्रा कौन सी है? टका। रामायण किसने लिखी थी? महर्षि वाल्मीकि ने। भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन यूपी में होता है। नासिक जो है दोस्तों वो गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलवाता है? सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। जापान की मुद्रा क्या है? येन। इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ स्थित है? यह देहरादून में। नेक्स्ट है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? बछेंद्री पाल। संसद का उच्च सदन क्या कहलाता है? राज्यसभा। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? टेनिस से। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? संतोष यादव। पंचतंत्र के लेखक कौन है? विष्णु शर्मा। सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कब तक अपने पद पर रह सकता है? ये पैंसठ वर्ष की आयु तक।